तो दोस्तों नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं शरत, आप देख रहे हो आप ही का favourite YouTube channel smart Sarat tech. Friends, आज थर्टीन फरवरी, आज का दिन में हमारा इंडियन stock market में शानदार रैली था एंड शॉर्ट कवरिंग के चलते हुए बैंक निफ्टी में तो तूफानी तेजी आ गया है एंड ये तेजी क्या कल रहेगा कायम एंड करेंगे चर्चा निफ्टी का लेवल क्या होगा, बैंक निफ्टी का क्या लेवल होगा, साथ ही साथ बहुत सारा स्टॉक के ऊपर करेंगे चर्चा और दो सेक्टर के ऊपर मैं करूंगा चर्चा। कौन सा स्टॉक का, ये दो सेक्टर में कौन सा स्टॉक आप लोग का पोर्टफोलियो का हिस्सा हो सकता है, नहीं तो वॉच लिस्ट में डाल के रखिए, थोड़ा और गिरावट के बाद आप आपका पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। करेंगे चर्चा। साथ ही साथ जो यूएस market में जो त्राहिमांग त्राहिमांग मचा रहा है, यूएस में डाउ NASDAQ में बड़ी गिरावट के साथ हो रहा है कामकाज, इसका reason क्या है और हम क्या करें करेंगे यही छोटी सी वीडियो में चर्चा। चलिए करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, एक डिस्क्लेमर है फ्रेंड्स, हमारा यूट्यूब चैनल एंड में कोई भी शेयर को लेकर आपको ना बाइंग सेलिंग ना होल्ड करने का राय देते, हम हमारा व्यू रखते। अगर हमारा व्यू लेकर आप कोई भी कदम उठाते तो आपका फाइनेंशियल advisor नहीं तो आपका सलाहकार नहीं तो आप खुद ही एनालिसिस करते हो, उसी के दम पर कोई भी कदम उठाइएगा। अगर आप चाहते हो हमारे साथ में ऑप्शन में काम करने के लिए, जो कि हम लोग लेवल फाइंडिंग करते, लेवल में कैसे काम करते, किधर बाइंग करेंगे किधर सेलिंग करेंगे, ईच एंड एवरी सीख के काम करेंगे, तो आप हमारा लिंक थ्रू एक न्यू डीमैट अकाउंट ओपन करके Angel One में हमारा लाइफ टाइम मेंबरशिप ले सकते हो। Upstox में भी अकाउंट ओपन करके हमारे साथ में एक मेंबरशिप ऑफर ले सकते हो। ये प्रीमियम मेंबरशिप ऑफर जो है, जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, एक Angel One नहीं तो Upstox में हमारा लिंक थ्रू अकाउंट ओपन करके आप हमारे साथ में लाइफ टाइम मेंबरशिप हो सकते हो, जो कि लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। इसमें हम लोग ऑप्शन में करते हैं zero hero call, Nifty, bank Nifty, finance Nifty, mid cap Nifty, Sensex, bank के ऑल ऑप्शन कॉल का हम लोग ऑप्शन में काम करते हैं, स्टॉक ऑप्शन में भी काम करते हैं। फ्रेंड्स, एक नज़र डाल देते आज का हमारा कारोबार कैसा था हमारा market में। आप देख सकते हो सेंसेक्स में शानदार तेजी, जो कि 482 पॉइंट का तेजी के साथ क्लोजिंग दिया आज ही का दिन में। निफ्टी निफ्टी 50 में आप देखोगे 127 पॉइंट का तेजी के साथ, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ फोर्टी थ्री का ऊपर जाकर क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ बैंक निफ्टी में तो बहुत ही शानदार तेजी था आज का दिन में, जैसे कि आप देख सकते हो निफ्टी बैंक जो कि 45,500 का ऊपर भी क्लोजिंग दे दिया, जो कि 620 पॉइंट तेजी के साथ। एंड उसके साथ साथ निफ्टी मिड कैप 100 159 पॉइंट तेजी के साथ, और Nifty small small cap index and mid cap index हमारा वो भी हरी जोन में आ चुका है आज ही का दिन में। तो हम लोग चलते वर्ल्ड market में देखेंगे क्या चल रहा है।
उससे पहले हमारा गिफ्ट निफ्टी का ऊपर नज़र डालिए फ्रेंड 147 पॉइंट गिरावट के साथ कर रहा है सेकेंड हाफ़ का कामकाज। एंड डाउ जोन को देखिए 488 पॉइंट का गिरावट के साथ काम कर रहा था। मैं अभी अभी देख रहा था जो 550 को भी क्रॉस किया था, गिरावट के साथ काम कर रहा था, थोड़ा सा रिकवरी हो रहा है। NASDAQ भी बहुत ही बड़ी गिरावट के साथ आप देख सकते हो, डेढ़ परसेंट गिरावट जो कि 242 पॉइंट का गिरावट के साथ कर रहा है कामकाज। ये है यूएस मार्केट का अभी का गिरावट की हाल। तो आप बोलेंगे सर ये यूएस मार्केट में इतना गिरावट क्यों चल रहा है आज ही का दिन में, कल तो अच्छा खासा चल रहा था, तो ये गिरावट क्यों है? करेंगे, चलिए करते हैं, उसके भी आपको रीजन बताता हूँ। दोस्तों अगर आप लोग को मालूम रहेगा तो बेटर है, नहीं मालूम रहेगा तो मैं बताना चाहूँगा। यूएस का आने वाला था इन्फ्लेशन का डेटा, जो कि हमारा डेटा यस्टरडे को आ गया था, आज यूएस का डेटा आ गया है। एंड यूएस का डेटा का हिसाब से इतना कोई ख़राब नहीं है, फिर भी मार्केट में बड़ी गिरावट हो रहा है यूएस मार्केट में। ये यूएस मार्केट में इन्फ्लेशन का डेटा क्या अनुमान था ना, अनुमान था 2.9 आना चाहिए, ओके। तो उसके बदले में कितना आया ना आया है आप लोग के सामने, वो भी अंडरलाइन कर देता हूँ। देखिए 3.1% आया है, जो कि 2.9 आना का था और बदले में आया है 3.1। तो ठीक ठाक है, ऐसा कोई ख़राब नहीं है, बट यूएस मार्केट इसको पनिश कर रहा है। क्यों पनिश कर रहा है उसका पीछे का भी एक रीज़न है, जो कि कंटिन्यूअस 15 डेज में यूएस मार्केट में चल रहा था तेज़ी, एंड इतना बड़ी तेज़ी होने के बाद और इन्फ्लेशन का डेटा थोड़ा सा भी ख़राब आ जाता है ना फ्रेंड, हो जाता है पिटाई। आप लोगों को मालूम होगा हमारा इधर भी ऐसे ही हो रहा था। H D F C bank को ले लीजिए, H D F C bank में रिजल्ट भी इतना कोई ख़राब नहीं था, ओके ना। H D F C bank में रिजल्ट इतना ख़राब नहीं था, लेकिन उसके बदले में आज ही का दिन में 1384 का आकर लो लगा दिया है आज का दिन में H D F C bank. तो करेंगे, चलिए करते हैं स्टॉक का चर्चा। बात छेड़ लिया तो H D F C bank का ए डी आर के ऊपर नज़र रख रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मैं तो Nifty bank, bank Nifty finance, sorry Nifty, bank Nifty में तो काम करता हूँ, आप लोग को मालूम है। तो मैं हमेशा ए डी आर देखता रहता हूँ हमारा इंडियन स्टॉक मार्केट का, जो कि शेयर उधर लिस्टेड है यूएस में। तो आप देख सकते हो डेढ़ परसेंट का आसपास का गिरावट के साथ H D F C bank कर रहा है कामकाज यूएस मार्केट में। तो हमारा H D F C bank का आज का दिन मैं आप लोग को दिखा देता हूँ कितना बड़ी गिरावट था एंड कितना बड़ी रिकवरी था। देखिए लो आज का दिन का देखोगे 1384 का लो के बाद, उसके बाद थोड़ा बहुत आया ऊपर से तेजी एंड जो कि ये सेकेंड हाफ में पॉसिबल हुआ, जो कि मार्केट में शॉर्ट कवरिंग हुआ एंड उसके बाद 1391 के ऊपर क्लोजिंग दिया। एच डी एफ सी बैंक क्या वीक हो गया है फ्रेंड? और कितना गिरेगा H D F C bank? बहुत गिर चुका है ना, बहुत गिर चुका है। तो अगर आप H D F C bank को आपका पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाना चाहते हो, मैं बोलूँगा अभी खरीद करने का सही टाइम आ चुका है। और आप इसका बाद में हर 2-3% का गिरावट के अगर आता है तो आप डीप में बाइंग करते जाइए। Long term का बड़ी हाथी है, बहुत बड़ा आपको प्रॉफिट दे सकता है। क्योंकि आप बोलेंगे सर ये अभी तक तो कुछ भी प्रॉफिट नहीं दिया तो क्या प्रॉफिट देगा, आपकी बात सही है, बट इतना गिरने के बाद इतना बड़ी बैंक आगे चल के तो, तो कुछ ना कुछ तो करेगा, मेरे को ये भरोसा है। एंड मैं इसको लेकर अभी बुलिश हो चुका हूँ, ये मेरा पोर्टफोलियो का हिस्सा है और अभी मैं भी एवरी डीप में बाइंग कर रहा हूँ। ओके, और एक शेयर को लेकर आपका क्वेश्चन जो था F L India limited. F L India में फ्रेंड्स आज का दिन में डेढ़ परसेंट का ऊपर का तेजी है एंड एफ एल इंडिया भी बहुत काफ़ी गिरा है, काफ़ी गिर चुका है। आप देखोगे सिक्स मंथ का डेटा दिखा दूंगा, सिक्स मंथ में ओनली सिक्स परसेंट का रिटर्न, जिधर की मार्केट में दो गुना तीन गुना हो गया पैसा, बट ये अभी कुछ भी नहीं भागा है। एयरटेल डेट आप देखोगे चौदह परसेंट का गिरावट, फाइव इयर्स का डेटा दिखा दूंगा तो आप देखोगे साढ़े पाँच परसेंट, पाँच सौ परसेंट का रिटर्न दे चुका है ये एफ एल इंडिया। तो एफ एल इंडिया में अगर, अगर गिरावट आता है तो आप इस पर भी इन्वेस्टमेंट करना चालू कर दीजिए, क्योंकि मार्केट में अभी बड़ी-बड़ी शेयर के ऊपर नज़र रखना पड़ेगा। जैसे कि मैं आप लोगों को आगे भी बता रहा हूँ कौन सा दो सेक्टर, वो दो सेक्टर को भी नज़र रखिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स दो सेक्टर में सबसे फर्स्ट सेक्टर मेरा है वो केमिकल इंडस्ट्री। केमिकल सेक्टर में मैं नज़र रख रहा हूँ क्योंकि अभी तक जो भी मार्केट में तेज़ी हो चुका है उसमें केमिकल सेक्टर कोई भी पार्टिसिपेट नहीं किए हैं। तो उसमें कौन सा शेयर आप लोग को अच्छा लगता है वो आप इसका चयन कर सकते हो। मेरे ख्याल से मैं जो शेयर में मैं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता हूँ कि ज़्यादा मैं नज़र रखता हूँ, उसमें से मेरा जो पसंदीदा शेयर आप लोग के सामने S R F, okay, Camlin India के ऊपर नज़र रख सकते हो। लक्ष्मी ऑर्गेनिक के ऊपर मैं मेरा इन्वेस्टमेंट है, इसमें भी मैं कर ही रहा हूँ, बहुत डीप आ चुका है ये शेयर। एंड मेरा टॉप वन प्रायोरिटी है दीपक नाइट्रेट। एंड आज ही का दिन में उसका क्यू थ्री का रिजल्ट आएगा, अभी तक तो रिजल्ट नहीं आया इसलिए मैं वेट कर रहा था। रिजल्ट आता था तो आप लोग को बता देता था, बट अभी तक रिजल्ट नहीं पोस्ट हुआ है। तो फ्रेंड्स नवीन फ्लोरिन जो कि नेक्स्ट कंपनी हमारा बहुत पसंदीदा कंपनी है, एंड क्लीन साइंस ये भी हम हमारा पसंदीदा शेयर है। टाटा केमिकल में हम लोग एग्जिस्ट ले चुके हैं, उसके साथ साथ फिनोनेक्स केमिकल जो कि यस्टरडे को दिन में आप लोग को बताया था मैंने, इसमें मेरा होल्ड है। यसो इंडस्ट्री इसमें आप नज़र रख सकते हो कि लेकिन इसमें गिरावट भी जोरदार होता है और तेज़ी भी जोरदार होता है, तो अगर झेलना आता है तो इसमें इन्वेस्टमेंट करने बाद सोच सोच सकते हो। एंड उसके साथ साथ और एक जो मेरा वरुण विष्णु केमिकल, ये भी मेरा पसंदीदा है, और फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्री ये भी मेरा पसंदीदा है। इसमें मैं एंड साथ ही साथ पीडी लाइट में भी मैं इन्वेस्टमेंट किया है, आप इसका भी नज़र रख सकते हो। पिडिलाइट भी मुझे पसंद आता है। उसके साथ साथ यही इतना शेयर के ऊपर आप नज़र रखोगे, आपका अगर नहीं है तो पोर्टफोलियो में डालिए। डिप मिलता है थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी उठाते रहिए। अगर 10 क्वांटिटी आपको लेना है तो एक एक क्वांटिटी अभी से लेना स्टार्ट कर दीजिएगा। सेकेंड जो सेक्टर आता है फ्रेंड्स, हमारा पसंदीदा अभी जो सेकेंड सेक्टर है वो टेक्नोलॉजी सेक्टर, देखो जो कि आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर में तो रैली आ चुका है एंड अभी ये तो शुरुआत है। आईटी सेक्टर 2024 एंड तक बड़ी तेजी आ सकता है फ्रेंड्स। उसमें दिग्गज आईटी सेक्टर का ऊपर नज़र रखो, ना कि छोटा मोटा में ऊपर। इन्फोसिस, एचसीएल टेक, टाटा कंसोलिडेटेड, ये टॉप प्रायोरिटी बेसिस में आपको ऊपर होना चाहिए। परसिस्टेंट सिस्टम भी बहुत अच्छा है, विप्रो में भी आप अच्छे तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एल एन टी तो आपका पसंदीदा होना चाहिए। और Coforge and Birla soft, Birla soft में तो मेरा बहुत ही शानदार मेरे को अच्छा लग रहा है ये शेयर को लेकर। साइड भी मेरा नज़र में है। टेक जेनसर टेक्नोलॉजी को नज़र रख सकते हो, टेक महिंद्रा में भी अच्छा है, माइंडट्री, एल एन टी माइंडट्री ये भी अच्छा है। उसके साथ साथ और मैंने जो शेयर में मैं ज़्यादा ध्यान देता हूँ उसका ऊपर मैं आप लोग के सामने चर्चा करूँगा। टाटा टेक्नोलॉजी जो कि अभी अभी लिस्टिंग है, अगर आप फंसे हुए हो तो डिप मिलता है तो थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी उठाइए। टाटा टेक्नोलॉजी भी सही है, लेकिन ये आपको Long term लेना पड़ेगा। उसके साथ साथ एक शेयर के बात करेंगे जो कि कमेंट सेशन में आया था, जोमेटो लिमिटेड। फ्रेंड्स इसमें तो आ चुका है वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का टारगेट आ चुका है हमारा। आपको सामने दिखा देता हूँ, आप देखोगे आज का दिन का जो कि आप लोग के सामने one hundred forty, one hundred fifty eight point eighty zero eight zero का आ चुका है आज का हमारा हाई। तो आप जोमेटो के बारे में अगर आपका कुछ राय है, मैं बोलूँगा प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, अभी जैसे रेलवे सेक्टर आई जो कि, जो कि गवर्नमेंट का जो भी पीयूसी सेक्टर में जो गिरावट हो रहा है, आगे चल के जोमेटो भी नहीं होगा ऐसा कोई भरोसा नहीं है। फ्रेंड्स टाइम नहीं मिलता है कोई भी सेक्टर को, कोई भी शेयर को गिराने के लिए। बड़े बड़े इन्वेस्टर जो कि बड़ी पैसा बना चुके हैं वो तो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, वो हिसाब से आप भी तैयार हो जाना। नहीं तो आप क्या करोगे, जब भी वो प्रॉफिट बुकिंग करके निकलने के टाइम में आप भी उस पर बाइंग करते बैठोगे। अगर आपने अच्छे अच्छा खासा बाइंग भाव में रखा हुआ है, जैसे कि मैं आप लोग को बोला था ninety rupees, eighty eight, ninety rupees में चल रहा था, मैं आप लोग को बोला था जे इसमें आप होल्डिंग करिए। तो अगर आप एक लेवल है, सौ का लेवल भी है, तो आप आपका जो कि जमा हुआ राशि मीन्स आपने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया है उतना क्वांटिटी का तो आप शेयर आपका पैसा आपको हाथ में आ जाना चाहिए, बाकी का इसमें छोड़ दीजिए डीमैट अकाउंट में। ये था हमारा व्यू। तो फ्रेंड हमारा व्यू अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिए, आपका फ्रेंड सर्कल में शेयर करते रहिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।